तामिष नरक, अंधा तामिष नरक, जैसे कोई पर स्त्री के साथ सम्बंद रखता है, तो वहाँ उसके लिए अलग नरकों की ववस्ता बनाई गई है जोड़ना किसी चीज़ को, क्या भक्ती कहते हो, तो क्या भक्ती से सिर्फ पूजा करना का मतलब होता है भक्ती जो शब्द है, भजन जो शब्द है, भज धातू से बना है, भज माने to join something, जोड़ना किसी चीज़ को, क्या जोड़ना? अपने जीवन के हर क्रिया को, हर कर्म को भगवान से जोड़ देना ऐसा भी पॉसिबल है कि कुछ आत्मा भूद बन जाएं इसी प्रोसस में तो हम ब्रजवाले मानते हैं कि जिसको नंद का पूथ पकड़ लेना उसको कोई भूथ नहीं पकड़ सकता जीते जी मरने की त्यारी करनी चाहिए ये क्या स्टेप है जो मरने की हम त्यारी कर सकते हैं मरने से सब जगडरे मेरे मनानन कब मरी हों कब भेटी हों पूरन परमान तिलक लगाना क्यों ज़लूरी है? क्योंकि ये पहचान है हम भगवान के हैं चितलिखा जी आपका दियरुन पंडे शो में बहुत बहुत स्वागता है बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए जैसे आप से कहा ना कि मुझसे जादा मेरी मम्मी आपकी बहुत बड़ी फैन और यहां पर जितने लोग है यह लोग भी आपको बहुत देखते ह हैं आज मुझे अंदर से बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ पॉड़कास करके एक मन में क्यूरियासिटी आती है कि चित्रलेखा से देवी चित्रलेखा बनने का सफर कहां से शुरू हुआ जब से मैंने खोश समाला मुझे लगता है यह सफर तभी से शुरू हो गया के नाम से की है तो बच्छपन से ही एक भक्ती में माहौल मुझे मिला यह सबसे अच्छी बात रही क्योंकि जन्म ब्रज में हुआ है चित्रलेखा नाम जन्म से मिल गया चित्रलेखा अगर आप जानते हो तो भागवत में भी एक जगे आती है और राधारानी की जो सकी चित्रा है तो मुझे लगता है राधारानी ने पहले ही चुन लिया था कि तुम इस काम को आगे करोगी और तब से ही यह यात्रा चल रही है साथ साल की उमर में आपने शुरू किया और अभी जो यह पूरा सफर रहा चितलेखा जी इसमें कोई चैलेंजेज आपने फेस किये यह ऐसे कहें कि बस होता चला गया चैलेंजेज देखे चोटे मोटे तो हर शेत्र में ऐसा कोई शेत्र नहीं बना दुनिया का जिसमें कॉम्पिटीशन ना हो समश्याय ना हो लेकिन भगवान की इतनी कृपा रही है आज तक भी अगर मैं कहूं तो ऐसी कोई विशेश बड़ी ऐसी समश्या नहीं है जिसको लेके मैं कहूं कि बहुत जादा परेशानी है या फिर यह कहलो कि मैंने कभी उस समश्या को इतना जी जातरा वह तो बहुत आनन में और शुख में भी ति आप जैसे कह रहे है भगवान की कृपा जी सो ओ डी आसे कह सकते हैं कि जी ब्हगती करते हैं और वचा़ पार्ट करते हैं या कते हैं Windows किस पर नहीं है आप पे है मुझ जो सांस भी रहा है उसलकि कहां से आ रही है य करति बहुत हैं दो तो मुझे लगता है भगवान कभी भी कृपा में कोई भेदभाव नहीं करते हैं उस सब पर ब़राबर की कृपा रखते हाँ जैसे एक कहते हैं लाडला बच्चा होता है तो वैसे जो भगवान को मानता है उस पर भगवान का थोड़ा सा एक्स्ट्रा दुलार हो जाता है थोड़ा ज्यादा लाड़ हो जाता है भगवान हमेशा कहते हैं मैं भक्तों की अधीन हूं तो वहां पर भगवान थोड़ा कर देता है अगर आप एसास करेंगे तो आपको हर पल लगेगा कि भगवान आपका साथ दे रहे और उनकी कृपा आपके उपर है मैं भी यहां पे कुछ एड़ करना चाहूंगा चितलिखा जी जब मैं छोटा था ना तो बहुत ज्यादा एसे कोई पूजा पार्ट नहीं करता था लेकिन धीरे धीरे स्रीक्रिष्ने से जोड़ना ही का मौका मिला इसलिए मैं अपने हर वीडियो में राधे राधे भी बोलत जाता है जब भक्ति करते हैं आपके विश्वास बढ़ जाता है और उमीद बढ़ जाती कि अगर प्रॉब्लम देखिए आपने जैसे का सबकी लाइफ में आती है उनसे लड़ने की शमता मिल जाती है मिर्श लगी है तो सक्कर का स्वार आ जाता है कि मैं हमेशा कथा में कह है गर्म कप को हम पकड़ नहीं सकते लेकिन अगर उसमें हैंडल दे जाता है तो हम आराम से उसको होल्ड कर पाते हैं गरम वह तब भी था तो भक्ति जो है रहेंडल का काम करती है आपको सम्हाल के रखती है ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए जो लोग सोचता है भक्ति जो मेरे पास आने लायक है या नहीं है, तो दुख तो आएंगे, लेकिन साथ-साथ में भगवान उसको सहने की शक्ति देते हैं, जैसे कुमार बहार से घड़े को बजाके, कच्छा तो नहीं है, बहुतर उसमें हाथ देखे थोड़ा सा सहारा भी देता है, तो सहारा भक्तist क काम करता है जब भक्ति कहते हो तो क्या भक्ति से सिर्फ पूजा करना का मतलब होता है भक्ति देखिए भक्ति जो शब्द है भज धातू से बना है भज माने टू जोइन सम्धिंग जोड़ना किसी चीज़ को क्या जोड़ना अपने जीवन के हर क्रिया को हर कर्म को भगवान स मैं कई घुमने भी जा रहा हूँ, जैसे बहुत सारे लोग जाते हैं, साथ में अपनी ठाकुजी ले करके जाते हैं, मैं कुछ अच्छा पहन रहा हूँ, तो पहले भगवान को याद करूँगा, मैंने अच्छी गाड़ी लिये, मैं पहले भगवान को दूँगा, मतलब है, पूजा कर्म कांड के अनुसार जो विधी है, जो विधान है, मैं हमेशा कहते हूँ, पूजा करने के लिए तो दो रुपे में भी पूजा हो सकती है, लेकिन भजन करने के लिए या भगवान से प्रेम करने के लिए पूरा जीवन लगाना पड़ता है, क्योंकि वो सस् इस बात का एहसास हो कि मैं जो करना हूँ ये उसके लिए एक दिन ऐसा आएगा जब ये materialistic जो दुनिया है इसको छोड़के मुझे एक जगे जाना है आगे की तयारी है मतलब अपना जो हमारा future leaf जब अविवुस्ँ लोग प्लानिंग करते हैं एकिन हम future में सोचें पस मुझसे पहले पहले जो जीवन ये प्लानिग पर भगती क्या है मुझे के बात मुझे के पहले दोनों का प्लान जो होता, जो हो सब जानते कि अगर कप होई युदिस्टि ये यक्ष ने पूचा था, कि जीवन का सबसे बड़ा सत्य क्या है, तो युद्धिश्री ने एक शब्द बोला था, मृत्यू, अब हम थोड़ी बात मृत्यू की कर लेते हैं, मृत्यू हम सब की होनी है, हम हर किसी की होनी है, आप ने का मृत्यू के बाद मिलेगा, सो कईयों को तो शायद मुझे लगता है, डिसिप्लिन में रखने के लिए बात बोली जाती है, कि मृत्यू के बाद होगा, ऐसा ये मिलेगा, नर्क मिलेगा, स्वर्ग मिलेगा, इस स्वर्ग और नर्क, आपके अकॉर्डिंग क्या है, क्या ये इसी धर्ती पर है, या इस धर पे करना पड़ेगा, एट एनी कोस्ट, आपने जो खाया है, आपको उसको बिल देना पड़ेगा, चुकाना पड़ेगा, वो इस दुनिया में भी होता है, लेकिन कर्म का जो सरकल है, जो शी कृष्न भगवत गीता में अठारे अध्याय में यही सिखाया है, तब जाके समझना इतना आसान नहीं है, जैसे बहुत सारे लोग कहेंगे कि यह नरक स्वर्ग जो होता है यह डराने के लिए है, लेकिन मैं उनी लोगों से पूछती हूँ कि हम जिस देश में रहते हैं, उस देश का अपना एक समवीधान होता है, यहां एक कॉंस्टिटूशन बनाया यह इतना आपको इतने दिन जेल में रहना पड़ेगा, तो अगर एक राष्ट जो है, एक देश जो है, अगर वो बिना कॉंस्टिटूशन नहीं चल सकता, तो इतना बड़ा जो नेचर है, इसमें भी कोई ना कोई तो समवीधान होगा, कोई ना कोई दंड वेवस्ता होग नागरिक्ता जैसे नागरिक्त सही काम करता है, वैसे ही आप स्वर्ग जा सकते हो, बात रही कि क्या ये सच मुझ होते हैं, बिलकुल होते हैं, अगर हम अपने शास्त्रों की बात करें, शिमत भागवत की में प्रवक्ता हूँ, भागवत में स्पेशली 28 प्रकार के नर्को स्वर्ग का वर्नन है, गरुड पुरान पूरा जो है वो इसी उससे दिया गया है कि आप कैसे जीवन के बाद क्या होता है, पर दिक्कत क्या है कि जब हमें चीजों को सुनाया जाता, बताया जाता, तो हम उन पर फोकस नहीं करते, जैसे आज भी भारत में परंपरा है, किस अकेले पंड़ा जी गला फाड़ फाड़ के वो मंत्र बोलते रहते हैं, क्योंकि उनकों लगता है कि जो गया ये टेंपरेरी है, मैं तो पर्मानेंट हूं, मेरा तो ये कुछ होना जाना नहीं, लेकिन वो इसलिए सुनाया जा रहा है कि सीखो आप, इसको सुनो आप, पढ कर्म का कितना बड़ा सिद्धानत है वो गूम करके आपके पास आएगा, तो मुझे लगता है कि इसमें कभी भी और खास के आज के यूथ को कभी नहीं सोचना चाहिए, ये बनी बनाई बात है, ये दंड व्यवस्ता है, जैसे एक देश की होती है, जैसे एक राज्य की होत और यम्राज बैल पर बैट करा सोड़ी बैड़ करा आते हैं ऐसा कुछ होता है ये डीपेंड करता है कि आपके कर्म कैसे हम भागवजी में इक अथा सुना थे अजामिल लगे जीवन में कोई अच्छा काम इपार अजामिल प्रहमन थे तो अजामिल बरहमन पहले बहुत प पड़े थे लेकिन क्या हुआ एक बार उनके जीवन में एक ऐसी नारी आ गई एक ऐसी उन्होंने किसी को संभोग करते देखा तो उनका मन किया कि तू मेरे साथ चल उसको घर ले आए वह वारंग ना वैशा थी तो उसको घर ले आए उसके साथ रहने लगे और संग का सर पढ तो उन्होंने साथू ने भोजन किया भोजन के बाद उन्होंने बोला कि घर में साथू आया कुछ दक्षना तो अजामिल डाकू बन चुका था बोला महराज मैं दक्षना देने वाला नहीं मैं छीनने वाला हूं तो साथू उन्होंने का अच्छा एक काम करो तुमारी जो हमारे शास्त्र कहते भगवान का नाम यतना पवित्र आप मन लगा लो गलती से लो उसका असर आप पर पढ़ता है तो बेटे का नाम बुलाता था पर उसको नाराइं नाम का फल मिलने लगा और जब उसकी मौत हुई मृत्यू के समय जब उसकी प्राण खीचे जा रहे थे तो यमदूत आये क्योंकि जीवन में कोई अच्छा काम नहीं किया था लेकिन लास्ट मुमेंट पर जा करके उसने जोर से आवाज लगाई कि नारायन मेरी रक्षा करो क्योंकि प्रांड खिच रहे थे तो उसी समय एक्जेक्ट दूसरी जगे विश्नुदूत आ गए और विश्नुदूतों ने कहा कि कोई व्यक्ति अगर अपने अंतिम समय में नारायन नाम ले रहा तो नरक तो नहीं जाएगा ये कन्फरम क्योंकि उसने नारायन का नाम लिया तो फिर उन दोनों में वहां बहस हुई बहुत अच्छा प्रसंग है ये उसमें विश्नुदूत बताते हैं यमदूत बताते हैं कि किस को नरक नहीं लाया जा सकता है जो भगवान का नाम कभी जीवन में एक बार लेता हूँ उसको नरक नहीं लाया जा सकता तो वो सारा यमदूतों को बताया जाता है तब वो यमदूत और विश्रुदूत दोनों अजामिल को छोड़के चले गए और उसको एक चांस दिया कि अब तू अच्छे से भजन करो भगवान को प्राप्ट करो तो अजामिल की कथा से मुझे लगता ये बात समझ आती है कि म हमेशा कहते हूं जन्व म्रत्यू जीवन के दो पेज भगवान लिख चुके हैं लेकिन इसके बीच के जो सारे पेज़ेंट हैं वो हमें भरने जन्मलाब हानी मरन यश अपवश विदिहात ये सब भगवान के हाथ में जन्म्रत्यू हानी लेकिन उस जन्व म्रत्यू के बी जैसे हमारे हिंदू परंपरा में चितलेखा जी एक विदी हितिरही करने का, यह हम तेरा दिन ही क्यों करते हैं? देखे ऐसा शास्त्र की मानता है, किम्रत्य होती है तो कुछ आत्माएं एसी होती है, जो जन्म के तुरंत, बाढ़ डुसी झाई चश्रा करते यह कि दूसरा धारन ये मेरे कर्मों पे निर्धारित करता है तो कुछ ऐसी है जो दो-चार दिन उनको लगता है कर्मों के नुसार अपनी नई बोडी खोजने में इसलिए 13 दिन का हम एक समय रखते हैं उसमें विधी विधान से पूजा करते हैं कि इसमें अगर कोई भी आत्मा गर किसी कारण से अटक रही है उसको एक शरी नहीं मिल पा रहा है तो हम 13 दिन तक पूरी विधिवत पूजा करते हैं ताकि उसको एक नया शरीर मिल जाए और वो आत्मा भठके न तो इसलिए 13 दिन का विधान है लेकिन हो सकता है कि तेरे दिन से पहले भी तुरंट वो जो आत्मा है वो दूसरे शरी में जा सकती है या फिर ये भी हो सकता कि कई-कई सालों तक भी नहीं जाती है क्योंकि शास्त्रे कहते हैं धुन्दकारी की कथा सुनाते हैं कि जहां पर कई दिनों तक वो भटकता रहा और तब गौकरन महराज ने उसके उधार के लिए भागवत सुनाई उसने कथा सुनी साथ दिन बास में बैठके और तब उसकी मोक्ती हुई तब उसका उधार हुआ तो सिर्फ इसलिए कि आत्मा दूसरे शरीर में ट्रांसफर हो जाए उसके मुझे कभी कोई अनुबव हुआ हो या मुझे लगताओ कोई डिखेगा ऐसा नहीं मानती लेकिन भूध प्रेत नहीं होते यह यह नहीं मैं जिस भागवत की कथा गाती हुश किता140 की से होतिए प्रेत दुन्दकारी कथा क्या है अ धुतेकारी एक प्रेत था मतलब पैले म उसने बहुत गलत काम किये वैश्यावरती की जिंदा लोग को जला देता था बहुत बड़ा दैत्य बना मर के एक ब्रह्म राक्षस बना अब जब वह राक्षस बना तो उनके भाई थे गौकर्न महराज तो गौकर्न महराज को उसने जाके रात को सपना दिया बॉडी ट्रां सब्सक्राइब बोलने लगा मैं तुम्हारा भाई हो और मुझे उध्धार, चाहिए तो उध्धार कैसे हमारे यहां मानते कोई आत्मा हो कोई पित्र हो तो उनके लिए गया में पिंदान करो उससे उध्धार हो जाता है तो गौकर्न महराज को पता था ब्रह्म राक्षस ह एक बार से तो कुछ होना नहीं तो उन्होंने कहते सो बार पिंडदान किये उसी एक आत्मा के उद्धार के लिए नहीं हुआ फिर भी ब्रह्मराक्षस बना रहा तो सूर्य भगवान ने गौकरन महराज को आदेश दिया कि तुम इसके उद्धार के लिए अपने गाउं में भागवत कराओ यह साथ दिन कथा सुनेगा भागवत श्रवन करेगा और तब इसका उद्धार हो तो उन्होंने भागवत कराई अब गाउं में भागवत हुई अब प्रेत कैसे बैठे भागवत में क्योंकि प्रेत आत्मा यह जो सब जो भी होती है यह अच्छी जगे से यह जा नहीं सकते वहां पर इनकी एंट्री नहीं है आपने जो का ना भूत प्रेत को मानते हों ना मानने का मेरा मतलब यह मैं कृष्णभवत हूँ वैश्णव परंपरा से हूँ ब्रज से हूँ तो हम ब्रजवाले मानते हैं कि जिसको नंद का पूत पकड़ लेना उसको क पूत नहीं पकड़ सकता क्योंकि नंद का पूत एक सबसे दुनिया में सबसे बड़ा आकर्शन शक्ती रखने वाला है तो इस कारण से जहां अच्छी चीजें होती है वहां भूत प्रिवेश की प्रिवेश एंट्री नहीं है तो कैसे कथा सुने तो उसने एक ऑप्शन च बटा और तब उसके लिए विमान आया और उसको लेकर ब्रहण होते लेकिन जो भगवान को मानने वाला होगा ना तो प्रिवेश को कभी चू सकते हैं ना उसको से डरने की आवर्श रकता क्योंकि उसके पास भगवान का नाम को अपने भूत प्रेथ फे और भ्रह मराक्श पावरफुल भूत पावरफुल भूत वहां आप लाग कोशिश करोगे जैसे सौ बार पिंदान किया तो भी उसका उधार नहीं हुआ तो मैं एक्जेक तो क्या क्या डिफरेंस है इतना तो मैं नहीं डीटेल में जानती लेकिन मुझे ये पता है कि तीनों में डिफरेंस होता तो ठीक वैसे भूत पृत में सारी अथियूरिटीस होती है ऐसा कुछ होता कि जो ज्ञानी पुरुष होता है उसकी देथ होने बाद ब्रह्म राक्षास बनता है ज्ञानी पुरुष देखिए अपराध जीवन में कोई हो गया हो कि कई बार ऐसा होता है कि हम जीवन में बह देखा होगा त्रणावरताया यमलार जुनाय यह सब पूरुष जन के कोई देवता था कोई रिशी था कंस हुआ रावन हुआ यह सब भगवान के पहले पार्शत थे जैविजय फिर यह बने तो ऐसा कभी होता है कि कोई ज्ञानी भी हो लेकिन कोई अपराध हो गया तो व समय के लिए उबूद बन गया एक है कि जितना उसने गलत करम किया उतनी देर के लिए उसको भूत योनी प्रेत योनी मिली और फिर उसका उद्धार होता है भक्तमाल में कथा आती है गोस्वामी तुलसीदाज जी काशी रहते थे तो वह गंगा पार करके जाते थे अपना rok जाते थे तो एक पाथ्र में पानी लेकर जाते थे तो जो पानी बचज जाता था तो को फट्थर पर डाल देते प्रेut nION था तो एक दिन पथर पर जाला तो पत्थर से प्रेव झी ने उसको चुवा इसलिए उसका उद्धार हो गया प्रेतियोंतर हो गया तो फिर उसने कहा कि तुमको क्या चाहिए तुलसी बाबा से पूछा कि मैं प्रेतियोनी से मुक्त हो गया बताओ तुम्हें क्या चाहिए तो भगवान का भक्त भगवान के अलावा कुछ नहीं मांगता वो बोलता राम जी के दर्शन करा दो तो प्रेद बोला कि अगर ये अतियोटी मेरे आत में होती तो बहुत थोड़ी होता मैं भी कब का दर्शन कर चुगा होता पर हाँ एक काम कर सकता हूँ उनका एक भक्त है हनुमान वो इस समय कहा है वो बता सकता हूँ वो आप कथा करते हो रोज घाट पर हनुमान जी वहां आते हैं कथा सुनने और कोड़ी बनके आते हैं और सबसे पीछे बैठके कथा सुनते हैं तो वही हनुमान जी कोई नहीं पैचानता आप जाके दर्शन कर लेना तो तुनसी बाबा गए उन्होंने हनुमान जी को पैचाना उनको चुआ सपर्श किया तो कहने का मतलब है कि प्रेतात्मा कुछ ऐसी होती है जो शौट पीरिड के लिए आती है लेकिन जब कोई महापुरुष उन्हें चू देता है या उनके एन्वाइमेंट में वो आ जा कर्मों को हिसाब से आपने बोला कि सवर्ग और नर्क भोगने पढ़ते हैं सवर्ग तो हम सब समझ गया चीजी होंगी वहां पर नर्क थोड़ा फैसिनेट करता है और इसके बारे में आप ही ने बताए कि गरुण पुरान में बहुत डिटेल में है और गरुण पुरान कहा भारत में बहुत ही मुझे लगता है नेगेटिव चीज है और वह यह है कि हमने ना म्रत्यू को एक अप्शगुन बना रखा है घर में कोई खेलता खेलता बच्चा भी मरने की बात कर जाए तो माब आप क्या कहते है रहे शुब शुब बोल तो बच्चे के मन में क्या जीने की त्यारी होती है घूमने था दीन के लिए बैग लनी अपनी एक तायरी होती है शको कर लो पंद्र एखंड्रों को सबद गयंगे एक होते बैक बैंच जो पूरा मही मोージ मॉझ मस्ती करेंगे और JI अगले दिन जाना होगा तब वो कॉपी पेन खोलेंगे चलो काम करते पर एक दिन में काम होता नहीं पर नेक्स जब वो स्कूल जाएंगे तो जानबूज के टीचर से छुपेंगे पीछे बेंच मुझ चुपा के बैठेंगे दिखना जाएं कहीं कौन डरता है जिसका होमवक पूरा तुमको अच्छे कर्म करने तुम्हें सेवा करने तुम्हें भजन करने अब जो समझदार इंसान होगा न वो जीवन की शुरुवात से होमवक पूरा करने में लग जाएगा लेकिन जिसका होमवक पूरा नहीं होगा वो मरने से डरेगा क्योंकि उसे पता है होमवक पूरा हम अगला जनम धर्ती परी ले रहें, तो भी कहां जाएंगे, कोई तो ऐसी जगे होगी जहां पर हमको जनम लेना पड़ेगा, मृत्यू के बाद कोई तो यात्रा होगी, तो उसकी लिए हमें थोड़ा सा घर परिवार में मृत्यू के बारे में जरूर बात करनी चाहिए, मृ कब भेटी हो, पूरन परमानंत, कम मरूंगा और कब उस पूरन परमात्मा से मिलूंगा, तो मुझे तो आनंद है कि मृत्यू आईगी और मैं जाओ, बात रही नर्कों की, गरूड पुरान सब को पढ़ना चाहिए, भले घर में आप नॉर्मल परिवार में बैठ करके उसक नहीं पड़ी, बीच-बीच के पाथ पड़े हैं, और उसको मैंने भागवट जी से रिलेट किया तो लगबख सेम है, नर्क 28 प्रकार के हैं, और जो व्यक्ती जैसे कर्म करता उसको वैसे नर्क मिलते हैं, रौरव नर्क, तामिष्ण नर्क, अंध तामिष्ण नर्क, यह स नर्कों की अलग-अलग categories है, जूट बोलोगे उसका अलग नर्क है, किसी पराय का धन चुराओगे, किसी का हक चुराओगे उसका है, इवन आप किसी चीटी को, पशु को मारोगे, नोनवेज खाओगे, उसके लिए नर्क है, हर एक चीज के लिए नर्कों का विधान है, उ नरकों की एक speciality और ये और है ये भी सब को जान लेनी चाहिए नरक में सिर्फ हमें भोगने के लिए डाला जाता है मरना मरत्यू नहीं होती आदा शरीर भी कट जाएगा गला भी कट जाएगा तो गला अलग घूमेंगा ये अलग पर मरेंगे नहीं क्योंकि नरक मतलब तुम ने जो किया उसको भुगतो अभी यहां पर तुम मरोगे नहीं चीखोगे चलाओगे भागोगे पर तुमको मौत भी नसीब दर ऐसे यहां पर होता है बर मरोगे नहीं बर तडपते रहो गये तडपने के लिए ही आपको वहां भेजा गया ताकि तुमारी बुद्धी एक बार मनुष्य बन गए ऐसा नहीं है हम कितने योगों से यह जो भीतर सोल जो आत्मा चलती आ रहे है कपड़े बदलती जा रहे है तो कभी हम ऐसा नहीं बैठी हूं आप यहां बैठो हम कभी नरग नहीं गए होंगे यह स्वर्ग हो सकता है स्वर्ग भी हो नरग भी यूमन बॉड़ी मतलब एग्जिट का रास्ता है अच्छे कर्म करो भगवान को पादो पर उसको भी हम मिस कर देते और गलत चीज जूट में अतियाचार में उन सम्में लगा कि इसको भी वेस्ट करते है चित्रलेगा जी एक मूवी है अपरिशित उसमें क्या है कि उसमें ठीडिल में आपी हई है उन को डगाया तो एसी चैश्ट के नाम की इसमें अइसा होता इस पाप के लिए सजा मिलती इसमें और भोगना पड़ेगा जी जैसे मैंने बात की थी जैसे पाग्वत के अनुसार जो लोग जीवों मारते हैं पशु पक्षी हो गए या कोई भी प्राणी हो गया, जो उनको मारता है उसके लिए ये नर्क है और वहाँ जैसा हम सुनते हैं, मजाख में लोग बोल देते हैं, लेकिन वो रियालिती है कि वहाँ गरम तेल होता है, उसमें उसके शरीर को डाला जाता है, ताकि उसका शरीर जले और वो तड़ पे, जिस तरह उसने उन पशुओं को मारा, जीवों को मारा, उसका परिणाम उसे मिलता है. एक नरक होता है तामिश नरक, अंधर तामिश नरक, जैसे कोई पर स्त्री के साथ सम्मण रखता है, तो वहाँ उसके लिए अलग नरकों की विवस्ता बनाई गई है, रोरव नरक एक होता है, बहुत खतरनाक वाले में से एक वो नरक है, वहाँ बताते है बहुत बड़ा एक एरिया है कई लाख फीट के बराबर और उसका जो ये जमीन है वो लोहे के समान बनी हुई है और उसको पूरा गर्म करके रखा जाता और उस व्यक्ति को खाली उसमें छोड़ दिया जाता है वो चार तर भागता है उसमें लेकिन जितना भागेगा उतना जलेगा उतना जहान है कि एक साल तक या एक हजार साल तक उसको नरख भोग मैं और सोचो अब रोरव नरख में एक हजार साल तक भाग रहा है उसकी क्या गति होगी तो नरख जो है मुझे लगता हमने कभी अपनी बुद्धी से सोचा भी नहीं होगा उतने भयानक वहां पर दंड व्यव बसता है उसमें व्यक्ति को व्रक्ष से उल्टा लटकाया जाता है और उसके शरीर पे अस्त्रों से प्रहार किया जाता है जैसे तलवार से मारा या बांड से मारा उसका शरीर अलग हो जाएगा वो तडपेगा फिर शरीर एक हो जाता है और फिर उसको अलग किया जाता है यानि ये प्रक्रिया सालों सालों तक और कई बार हजार सालों तक भी चलती है। तो अब बताईए, अब हम इसके बारे में बात नहीं करते, ना हम पढ़ते, इसलिए हम गलत काम करते हैं। क्योंकि हमने पढ़ानी हमें यह नहीं पता कि इतने हजार साल तक हो सकता हम उसमें तडपे इससे अच्छा है कि आज ही हम यह काम करना बंद कर दें जूटी गवाई देने वाले उनके लिए भागवाजी में नर्क लिखा हुआ है कि कि आप किसी के लिए जाके जूटी गवा करा एक जैसे कि हमने रत्यों कि बाते करिंगे आत्मा कि साइकल की बाते करिंग अभी हमिए पॉड्कास रिकार्ड कर रहे हैं पित्रपक्स चल्राएं थी यह बहुत है चांद की क्या इंपर्टेंस है एक ब्नदान की क्या इंपर्टेंस है शाध में रे किंधाटैन ना चाहिए हमारी परंपरा है हमारे रिशिमुन्यों ने बनाई है पिंडिदान की विवस्ता रिशिमुन्यों ने बनाई है लेकिन अगर मुझसे पूछो परिसे पूछो यह मेरा विक्ति विचार है इसमें ना किसी शास्त्र का मैं भक्ती की point of view से अगर देखती हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे मरने के बाद अगर कोई गयाजी में जाके मेरे लिए कुछ डाल आटा चावल दान कराएगा तो क्या उससे मेरा धर हो जाएगा क्या मेरा बेटा मेरे लिए कुछ दान कर दे मेरी मुक्ती उसमें कैसे हो सकती अगर मैंने जीवन में अच्छे कर्म नहीं किये हो तो मुझे ऐसा लगता है कि यह व्यवस्था जो बनी हुई है यह एक हद तक हमें मदद करती हैं लेकिन अगर आप मुक्ती चाहते हो मुक्त होना चाहते हो तो आपको उसके लिए खुद काम करना पड़ेगा आप अपने बच्चों आप आगे आने वाली पीड़ी के भरोसे नहीं जी सकते कि ये कर देंगे और मुक्त हो जाएंगे अब मैं इस बात को अपनी कथाव में भी कहते हूं कि जीते जी अपना पिंड़ेदान खुद करके जाओ पिंड़ेदान का मतलब वह वाला नहीं शाद वाला नहीं पिंड का मेरा मतलब है यह शरीर यह शरीर हमारा जो है यह पिंड है इसको दान करो इसको दे दो किसको दे द तुनसी की माला इसका मतलब है कि हम जीते जी अपना पिंड़ेदान कर चुके हैं हम भगवान के हो चुके हैं हमने अपने आप को उनको समर्पित कर दिया अब हमें किसी की ज़रूत नहीं कल को कोई ना भी करेगा हमारे लिए शाद पिंड़ेदान तो मुक्त हैं क्योंकि हम लेकिन मैं आम जन्ता जो आम जन्वान से उनसे ये सलहा तो नहीं दूँगी कि आप शाद मत करिए पिंडदान मत करिए वो एक आम इंसान के लिए ग्रस्त के लिए बहुत जरूरी है पर इतना जरूर कहूंगी किसी के भरो से मत रहो कंठी धारन करो और अपने शरीर को सेवा है सेवा मतलब जहां आपको लगता है कि किसी मानव को आपकी आवश्रक्ता है किसी प्राणी को आपकी आवश्रक्ता सेवा करिए उनकी तो ये आपका कार्विक अकाउंट बैलेंस बढ़ा तैयारी क्या है मतलब जैसे हम बैलेंस अकाउंट में डेपोजिट करते जा लेकिन यह हमारा बहुतिक अकाउंट है एक है अध्यात्मिक जगत अध्यात्मिक अकाउंट वो अभी जीरो है उसका बैलेंस बढ़ाओ वो तैयारी है कि जहां मालो मुझे भारतिय मोद्रा इंडियन करंसी अगर मुझे यूएस में चलानी हूं तो मैं रुपिया लेकि पड़ेगा उसको एक्सचेंज कराना पड़ेगा डॉलर करंसी वही है पर एक्सचेंज होना जरूरी है आगे की तैयारी से मेरा मतलब है कि हम जो कमा रहे हैं जीवन में यह उस दुनिया में नहीं जाता यह उस जगत में नहीं जाता तो हमको क्या करना उसको एक्सचेंज क कैसे होगी कि हम हमारे पास जो है हम उसको दूसरों की सेवा में लगाएंगे तो इसका मतलब एक्सचेंज हुआ और अब वो एक अध्यात्मिक पूंजी बनके हमें वहां मिल जाए तो यह हमें करना पड़ेगा सेवा करिये और दूसरा भगवान की भक्ति बिना भजन उमा कहूं में अनुभव अपना सतहरी भजन जगत सबसपना वगवान शंकर कहरे पारवती को तुम कितने भी लाग प्रवचन देलो कितनी भी बड़ी बड़ी बाते कर दो पर पारवती मेरे सारे जीवन का अनुभव यह है बिना भजन बिना भक्ति के जीवन एक सपना और खाली निराशा से बड़ा हुआ है तो सेवा और भजन यह दो चीज मुझे लगता आगे आने वाले जीवन की तयारिया है शितलेखा जी आपने तो बहुत अच्छी बाते बता दी अभी इस वीडियो को देखके कहीं के मन में आएगा कि बहुत पाप कर लिया है नौन्वेज भी खा लिया है या फिर और अलग-अलग लोगों को परेशान भी किया है लोगों को पता होता है उन्होंने जो पाप की होते हैं लेकिन अब मेरा मन कर रहा है सुधरने का तो क्या यह पॉसिबल है कि अभी से मैं सुर्ग किया एक अच्छी लाइफ आप्टर देथ की तैरी कर सकता हूं या अपने पाप दुनने के कोई तरीका है मैंने अजामिल की जो कधा सुनाई वो बिलकुल यही आंसर है अजामिल है किये थे बुरे करम लेकिन उसको एक छांस दिया कि तूने जो किया सु किया, अब तू श्रद्धा से नाम ले, अब भगवान का नाम लेगा तो तेरा उधार होगा, लेकिन इस विश्वास के साथ कि अब वो गल्ती दुबारा नहीं दौरा होगा, ये नहीं कि बहुत सारे लोग क्या कहते हैं, गंगा में इन्हाने से पाप वहां जब दंडे पढ़ेंगे तभी उसका उद्धार होगा तो अगर आप गंगा जी जाबी रहें इसका मतलब प्राश्चित हो गया अब नहीं करूंगा अगर यह प्राश्चित रख्याप करते हो तो जरूर आपके जो पिछले पाप ही है वो खतम हो जाएंगे ऐसा नहीं फल तो मिलेगा लेकिन जैसे आदमी सरेंडर कर देता ना तो उसकी सजा थोड़ी माफ हो जाती है कम हो जाती है तो आपने जो पाप किये हैं अगर आज भी आप ठान लेते हो कि अब मैं भगवान का भजन करूंगा अच्छे करूंगा तो पिछले पाप कम हो जाएंगे और आपको जल्दी सुख या फिर मुक्ष जी से कहते हूं मिल जाता है यह सच है सही सुनाए क्योंकि भक्तमाल में लिखा है कि और युगन ते कमल ने ने कृपा कली बहु करी मतलब और युगों के कंपेरिजन में भगवान की कृपा कल्यूग पे जादा है क्योंकि यहां इसी महता का नाम आपने सुना होगा गुजराद भगवान ने उनको उनके जीवन में लगबग बामन से चपन बार दर्शन आके दिया जबकि सत्यूग में एक बार भगवान को देखने के लिए हजार हजार साल तक तप लोग करते थे तो कल्यूग जो है बहुत ही अच्छ तो फाप लगेगा थोड़ी चूट दे दी गई कि नंब से सोच गए लगेगा पर थोड़ा कम लगए तुम जो अपने हाथ से करोगे शरीर से करोगे उसका पाप पूरा लगेगा तो उस इसाब से कल्यूग में बहुत इजी है भगवान को पाना क्ल्यूग का आंत कैसा हो और बीते हुए अभी उसको केवल 5000 साल हुए हैं तो मतलब यह शुरुवात हुई और जब शुरुवात में यह हाल है आगाज यह तो अन्जाम क्या होगा और अन्जाम भागवत में लिखा है कि दौपर में एक कंस था पर कल्यू में गिंती नहीं होगी राक्षस व्रत्ती हैवानियत और वह हम देख रहें आज के समय में यह तो आप सोचो अन्जाम कैसा होगा वागवत में लिखा है कि कल्यू के अन्जाम में आदमी की जो एज है वो घटे-घटे 20 साल पहुंच करियर भी चूस करना है शादी भी होनी है बच्चे भी होना दादा पोती भी बनना है और उसके बाद 20 साल बाद और वो देख रहे हम पहले आज से कुछ समय पहले 100 साल एज होती थी फिर अब असी हुई साथ हो गई और वो धीरे धीरे घटे घटे व्यक्ति का कद हाइट घटेगा भागवत में लिखा है गाए बेलों की जो हाइट है बकरी के जैसे बिल्ली के जैसे हो जाएगी व्यक्ति की हाइट कम हो जाएगी और पाप तो मतलब कोई सोच नहीं सकता इतने अत्याचारों इतने पाप होंगे तब फिर अंत में कल की अवतार होगा जो कल्योग का प्रधान अवतार है कल की अवतार के कोई वर्णन मिलता है क्यों ऐसे दिखेंगे या ऐसे आएंगे हाँ राजशी वेश पर आएंगे भागवत में लिखा है कि संबलपुर एक काउं है इलाबाद के पास वहाँ पर कल की भगवान का अवतार होगा और घोडे पर सवार होकर के जैसे एक राजा होता है हाथ में तलवार लिए हुए भगवान के कई प्रकार के अवतार होते हैं जैसे कृष्ण अवतार माधुरी अवतार है कल की अवतार ऐश्वर्य अवतार है उसमें ऐश्वरिता होगी मतलब आप कल की भगवान से है तो भगवान लेकिन आप उनसे प्रेम नहीं कर पाऊगों एक रहतना कनेक्शन जैसे राम जी से आप कनेक्ट फील करते हो आप वै राजशी वेश में भगवान का अवतार हो। आपको बहुत कुछ नहीं बदलना या बहुत कुछ छोड़ना नहीं है, मुझे लगता है कि जब व्यक्ति को एक ऐसी चीज पकड़ लेता ना बड़ी चीज तो छोटी चीज उसे छोड़नी नहीं पड़ती, आटोमेटिकली छूट जाती, माल लीजे मैं एक महीने का पांच आप छूट जाएगा, अभी जो यंग जनरेशन है उसने जिस चीज को पकड़ रखा है, उनको लगता है कि शायद मैं कलब जाओंगा तो मुझे खुशी मिलेगी, मिलती भी है पर बहुत ही चंद घंटों की, चंद मिंटों की और जैसी वो घर आते, घर आते फिर वो जन्द है अधियात में, भगवान के नाम में, और वो अगर उनको मिल जाएगा, तो धीरे धीरे उस तरफ एट्रेक्ट हो जाएगे, आज कर जो यूथ है, उसके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि एक तो उसको बचपन से धर्म का नॉलिज नहीं दिया जाता है, ज इसके लिए पहले चीज़ेगा, यहीं बचपन से अध्यात्म की वेल्यु समझाना है, अब हमको बहुत इकता की वेल्यु पता है, बैटेριल चीजों की, गाड़ी की, आइफोन सिक, इनकी वेल्यु में पता है, यही वेल्यु अगर बचपन से हम उनको अध्यात्म की बता तो अपने आपको उस तरफ से एट्रेक्ट होंगे, तो पढ़ाई हो या उनका करियर चुनना हो, उनको धर्म से जोड़े, बच्पन में घर में उनको कथा सत्संग से सुनाए, परिवार बैठके थोड़ी देर कोई अच्छी भगवत गीता उठाके पढ़ लीजे, पूरा प जोड़ी है और मेरे जीवन में अच्छे पॉजिटिव वे में आना चाहिए, यूथ को अपनी दिन चर्या को अपना जो रैगुलर सिस्टम उसको ठीक करना चाहिए, मतलब आप दिन में कब सो रहे हो, कब जाग रहे हो, आप सोने की समय जाग रहे हो, आप जागने की समय स मेरा माइन डिस्टरब की है माइन डिस्टरब इसलिए क्योंकि आपने सारे सिस्टम को बेग कर दिया एक दिन मुलट पुलट कर दिया तो अगर आप अध्यात में शुरू करना चाहते हो पहली चीज खाना और देखना इन दोनों चीज़ों सही करने से आप शुरुवात कर सकते हो कुछ गलत मत खाये सात्विक चीजे खाये और देखना देखने में भी जब तक आप सात्विक चीजे नहीं देखेंगे तब आपके भीतर क्या जा रहा है आपके कानों से क्या जा रहा है वो सब आप पर आपके थोट्स पर आपके हमने डाला था कि चितलिखा जी आ रही है आपके क्या-क्या प्रश्न है तो आप जो उनसे पूछना चाहते हैं तो एक-एक मिनिट में आप शौट में इसका अंसर करिए लोगों अपने डेली लाइफ से जो कुछें से पूछें यसे पहला कुछें है कि व्रत कैसे रखे और में क्या-क्या गलतियां ना करें अगर आप केवल खाने वाले व्रत की बात कर रहे हैं तो उस व्रत में कोई भी व्रत आप रखते हैं उसमें अन नहीं खाना चाहिए अन में उस दिन पाप का वास होता है और दूसरा व्रत का मतलब केवल खाना नहीं होता है व्रत का मतलब है कि आप बुराईयों से दूर रहें अगर आप रख रख रहे हो और आप केवल खा भर नहीं रहे हो और बाकी सब उल्टी सीधी चीज़े कर रहे हो तो वो वरत माइने नहीं रखता है उपवास का मतलब होता वास उप भगवान के पास रहना भगवान के नजदीक रहना तो यह करिए कि आप उस दिन और दिनों के कमपेरिजन में थोड़ा अपना धर्म और अपना भजन बढ़ा दीजे अपना सत्संग बढ़ा दीजे वो आपका असल में वरत होगा घर में तुलसी रखनी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए या तुलसी का क्या महत होता है घर सिर्फ फिसलिय छोड़ दिया था क्योंकि जानते भी नहीं थे उनको यह पता था आंगन में तुलसी है मतलब कोई सात्विक व्यक्ति है तुलसी का मतलब होता है सात्विक था इससे हमारे साइंटिफिक रीजन्स भी बहुत है साइंटिफिक अगर आप तुलसी अपने घ होग तो लगता ही है बिना तुलसी भगवान स्फिकार करते नहीं तो तुलसी का होना घर में सब के लिए जरूरी है सब को आंगन में तुलसी रखनी चाहिए घर की तुलसी बार बार सूख जाती है तो क्या करना चाहिए उसके लिए आपको देखिए तुलसी बहुत ही एक एक विशेश चीज अगर आप धर्म से जुड़ी बात पूछ रहे हैं तो अगर आप तुलसी को अच्छा रखने चाहते हो कभी आप व्रंदावन जाते हो तो वहां से थोड़ा प्रज की व्रंदावन की माटी लाए और यमुना जी का जल लाए वो दो चीज आपको अपनी तुलसी में जरूर डाल के रखना चाहिए उससे क्या को दो चीज होगी तुलसी महरानी को ब्रज बहुत पसंद है क्योंकि वरंदावन वरंदा से ही नाम पड़ा वरंदा तुलसी जी का नाम है तो उन उनसे वो खुश रहेंगी और दूसरा आपके घर में भी ब्रज का व क्याने वरंदावन का वास होगा वरंदावन की माति का जल है को कुछ दिनों पहले कि वीडियो वाइरल वह इनका कि वह बास से बंती है नहीं जलाना चाहिए नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है अगर हमारे अगरवती धूबती दीप ये तो अगर आप पढ़ेंगे शास्त्र तो हर जगे ये लिखा हुआ आता है तो ऐसा कुछ नहीं हाँ थोड़ा हेल्थ वाइज अगर हम बात करें तो उसका थोड़ा सा नुकसान जरूर होता है उसमें आप इत हुआ कि देखिए ठा país कि अगर चैजर के भगवान तो हमारे अपने भगवान है अपने भगवान के साथ हम अपने जैसा बेभार करतों कभी को गल्तिया हो जाती है क्योंकि घर में जो बहगवान होते विशेषकर उनकी प्रान प्रतिष्ठा नहीं होती है मंदिर के भगव पुजारी जी होते हैं जो टाइम टू टाइम हर विधी विधान का ध्यान रखते हैं घर में आपके ठाकुर अपने जैसे कभी मन किया उनको आपने जो आप खारे वो खिला दिया पुछ अच्छा पहनाने का मन किया वो पहना दिया यह डिफ्रेंस और दूसरा हा मंदिर की ज साथ एक ही स्थान पर हुई है इसलिए उस्थान का मत घर से थोड़ा जादा होता है जो लोग कहते हैं मंदिर जाने से क्या होता है हवा तो सब जगे हैं लेकिन उस हवा को एक टायर में भरने के लिए आपको स्पेशल दुकान पर जाना पड़ता है तो वैसे ही भगवान स सब जगे हैं लेकिन अगर विशेष्ता से आगर आपको ऑगवान को ध्यान करना भजन तो उसके लिए मंदिर हो जगा तीलक लगाना क्यों जरूरी है है कि यह था ऐम भगवान के है एक पुलिस वाले का उनिफॉर्म होता है एक आर्मी वाले का सुल की उनिफॉर्म होती है यह हमारी उनिफॉर्म है कि हम भगवान के हैं, भगवान के भक्त होने के लिए हमें एक उनिफॉर्म की जरुद पड़ती है, और वो देख करके, मैं हमेशा कहती हूँ, तिलक आपको गलत चीजों से रोकता है, अगर मेरे माथे पे तिलक है तो मैं कलब नहीं जाओंगी, वह इसके साइन्टिफिक भी बहुत रीजन है, माथे पर आपकी शीतलता आजकल इनसान का सबसे ज़्यादा ये दिमागी गरम रहता है, तो इस पर अगर चंदन थोड़ा सा रहेगा, चंदन अश्य महत पुन्यम पवित्रम पापनाशनम आपदा हरते नित्यम लक्ष्मी परमान है, चंदन लगाने से लक्ष्मी का भक्ती का वास होता है, अकाल मृत्यू कभी भी एक्सिडेंट हो गया, अकाल मृत्यू उसका हरन हो जाता है, तो इसलिए चंदन बहुत आवश्यक है, आजकल के मौडन परिवेश में क्या मंगल सूत्र पहनना ज़रूरी है, ये निर्भर करता है आपकी अपनी इच्छा पर अपनी विचार पर मंगल सूत्र किसी शास्त्रिय विधा का हमारा कोई परंपरा का वो नहीं, अगर आप देखेंगे पूर परंपरा में भी, तो वहां उस परंपरा में ये मंगल सूत्र की रीती नहीं थी, वहां पर सूत्र ब थोड़ा कुम-कुम लगाती है मांग में थोड़ा कुम-कुम लगाती है वो विधान शुरू से हमारी परंपरा में रहा है लेकिन मंगल सूत्र का ट्रेंड भी बाद में आया है यह अगर आप शास्त्र पढ़ेंगे तो वो लोग समझ जाएंगे तो आपकी अपनी इच्छा पर नियुको अच्छा लगता है तो आप पहन सकते है घर में शिवलिंग रख सकते हैं जी छोटे में जैसे हर मूर्थी का एक रहता है कि आप आहे वार सब्स्याइब मोर्थी अपने हर नहीं नहीं रख सकते है क्योंकि फिर आपको उसकी प्रान प्रतिश्णा करानी होती ह अनिता अगर आप छोटे रूप में शिवलींग रखना चाहते तो आप घर में रख सकते घर के जैसे बहर का मेंडिट होता है लोग वसमें भगवान वाली टाइल लगा देते हैं या चोटी भगवान की फोटो लगा देते हैं घर के बार में As a showpiece क्या चीज़ करनी चाहिए? नई, पिल्कुल नई, भगवान कोई showpiece का काम नहीं करते हैं, भगवान की मूर्ती, even भगवान का नाम, भगवान का नाम भी अगर आप कहीं लिख रहे हो, तो उसको बहुत सोच समझ कि पवित्र जगे पर लगाएं, घर में लगा सकते हैं, घर में ऐसी जगे लगाएं, जहां किसी के गंदे पाउ न पढ़ते हो, हाथ न लगते हो गंदे, तो नहीं तो फिर आप अपराद कमाएंगे और इसके लिए आपको पाप का भागी बनना प कृष्ण बोलते ऐसा नहीं है, लेकिन राधा रानी के नाम मिठास है, क्योंकि कृष्ण भी जिसका नाम भजते हो, तो कोई तो उस नाम में बात होगी, राधा रानी का नाम, अगर कृष्ण रोते रोते राधा राधा बोलते हैं, तो इसका मतलब है कि वो नाम मिश्री से भी मीठा तो राधा तत्व बहुत गहरा तत्व है बहुत सारे लोग समस्जरते उनको लगता है राधा मतलब कृष्र की प्रेमिका क्ष्राल प्रमोशन होता है तब वो जाके राधारानी तक पहुँचते हैं और जिस वरधावन में हम रहते जिस ब्रज में हम रहते वो धाम राधा रानी का है तो वहां जो जाएगा वही जाएगा जो राधे राधे बोलेगा या राधा रानी जिसको बुलाएंगी और आम तोर पर भी अगर आपसे कहा जाए कि दो मिनट के लिए आँख बंद करके राधा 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 बोल शास्त्र पढ़िए राधारानी के तत्यों को समझे या कोई अच्छा महापुरुषो जो ब्रज से हो राधारानी के बारे में जानता हो उनसे सुनिये कौन थी राधा तब आप नाम लेंगे तो आपको और आनन्द आएगा थैंक्यू सो मच हमारे कृश्चन्स होगे शितलेखा जी आपसे आप कारुणपंडी शो में आने का बहुत बहुत धन्यवाद और हम चाहेंगे कि आप दुबारा भी हमारे शो पर आए और मैं अपनी ओडियंस से कहूंगा कि आप अगर मेरी जगे होते और आपको मौका मिलत जितलेखा जी से सवाल पूछने का तो आप क्या पूछते तो वह हमें कॉमेंट करके ज़रू बताईएगा थैंक्यू सब्सक्राइब बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए